आज के इस सेशन में मैं बात करने जा रही हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की। हार्डली कभी ऐसा हुआ होगा कि हमारे पास mycoplasma से कोई सवाल नहीं आया, तो बिल्कुल ध्यान से सुनना, क्योंकि हो सकता है कि इससे सीधा आपके नीट में 4 मार्क्स और हो सकता है बोर्ड्स में भी एक ना एक क्वेश्चन जरूर इससे आता है। वो सेल वॉल किस चीज की बनती है? सेल वॉल बनती है पेप्टिडोग्लाइकन। पेप्टिडो बोले तो प्रोटीन पार्ट, ग्लाइकन बोले तो शुगर पार्ट। कौन सा शुगर? NAG और NAM। The smallest living cell existing is mycoplasma. पहला इंपॉर्टेंट चीज। प्लियोमॉर्फिक, मॉर्फिक मतलब मॉर्फोलॉजी, प्लियो मतलब अलग अलग, अलग अलग मॉर्फोलॉजीज चेंज कर सकता है। क्यों? क्योंकि सेल वॉल नहीं है, इसीलिए इसे हम बोलते हैं joker of the plant kingdom. Hi everyone, I Deepali Manchanda welcome all of you to Infinity Learn by Shri Chaitanya. आज के इस सेशन में मैं बात करने जा रही हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की। बेटा अगर मैं नीट एग्जाम की बात करूँ या फिर बोर्ड एग्जाम्स की बात करूँ तो हार्डली कभी ऐसा हुआ होगा कि हमारे पास mycoplasma से कोई सवाल नहीं आया। mycoplasma आता है मेरे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के चैप्टर में। With in biological classification everyone सबने सुना है किंगडम मोनेरा, हमारा bacteria का एक लौता किंगडम। उस किंगडम के अंदर बेटा एक एक्सेप्शन होती है mycoplasma, है ना, उसके अंदर एक एक्सेप्शन होती है बेटा mycoplasma, और आज हम उसी mycoplasma के बारे में इन एंड आउट जानेंगे। तो बिल्कुल ध्यान से सुनना, क्योंकि हो सकता है कि इससे सीधा आपके नीट में 4 मार्क्स और हो सकता है बोर्ड्स में भी एक ना एक क्वेश्चन जरूर इससे आता है, चाहे वो वन वर्ड की फॉर्म में दे दे, कहीं फिलअप्स दे दे, कैसे भी, but this is one of the favourite topic जो कि एग्जामिनर्स का होता है। मैं किस चीज की बात कर रही हूँ बेटा? मैं बात कर रही हूँ mycoplasma की। अब अगर मैं नॉर्मल bacteria की बात करूं, bacteria plural, bacterium singular, normal bacteria की बात करूं अगर मैं, तो हमें पता है कि bacteria के पास क्या होती है बेटा? सेल वॉल होती है। वो सेल वॉल किस चीज की बनती है? सेल वॉल बनती है पेप्टिडोग्लाइकन। पेप्टिडो बोले तो प्रोटीन पार्ट, ग्लाइकन बोले तो शुगर पार्ट। कौन सा शुगर? NAG और NAM, है ना। पेप्टाइड बोले तो प्रोटीन पार्ट, ग्लाइकन बोले तो शुगर। कौन सी शुगर? NAG और NAM। But mycoplasma एकदम अलग है, क्योंकि सारे bacteria के अंदर मिलती है मुझे ये सेल वॉल, बट mycoplasma एक ऐसा bacteria है बेटा, पेन ले लेते हैं, mycoplasma एक ऐसा bacteria है जिसके अंदर आपको सेल वॉल मिलेगी या नहीं बेटा? इसके अंदर है सेल वॉल एब्सेंट, और सेल वॉल एब्सेंट होते हुए भी ये है एक bacteria, cell wall absent होते हुए भी ये है एक bacteria, तो एक्सेप्शन होने की वजह से भी इससे भी कुछ ना कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं। अब अगर मैं इसकी बात करूं कि भाई मेरा mycoplasma दिखता कैसा है, तो वो कुछ ऐसा दिखता है। जो बाहर है वो सेल वॉल नहीं है, याद रखना यहाँ सेल वॉल नहीं होती। अब इससे सवाल क्या आता है बेटा, अगर कोई आपसे पूरी बायोलॉजी के अंदर पूछ ले what is the smallest living organism, what is the smallest living cell, तो स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है मेरा mycoplasma.
The smallest living cell existing is mycoplasma. पहला इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, पहला इंपॉर्टेंट चीज, ये सब लाइंस एक क्वेश्चन से है बेटा। It is the smallest living cell. बेटा इसको हम प्यार से बोलते हैं PPLO। अब ये PPLO क्या होता है आप पूछोगे, बेटा PPLO की फुल फॉर्म है pleuro pneumonia like organism. क्या है ये बेटा? Pleuro pneumonia like organism. बेटा प्लूरो मतलब प्लूरल फ्लूइड, जो बॉडी के अंदर फ्लूइड होता है उसे हम प्लूरल फ्लूइड बोलते हैं। तो प्लूरल फ्लूइड से एक्सट्रैक्ट किया था इसकी डिस्कवरी के time from an organism who was suffering from pneumonia. इसका मतलब ये ऑर्गेनिज्म निमोनिया कर सकता है। जब इसने किसी को निमोनिया कॉज किया, हमने उसका प्लूरल फ्लूइड एक्सट्रैक्ट किया, उस दौरान हुई इसकी डिस्कवरी, इसीलिए इसका नाम पड़ गया PPLO। क्या नाम पड़ गया? PPLO, pleuro pneumonia like organism. It is the smallest living cell. Question number 2, it can survive without oxygen. Oxygen के बिना भी जिंदा रह सकता है। क्वेश्चन नंबर 3, बेटा इसका डीएनए कैसा है? Linear coiled double stranded DNA. याद रखना डीएनए कैसा है? Double stranded DNA. सारे क्वेश्चंस हैं। PPLO pleuro pneumonia like organism, क्यों? क्योंकि प्लूरल फ्लूइड में से एक्सट्रैक्ट किया था from a person who was suffering from pneumonia. ठीक है, आगे देखिए, ऑक्सीजन के बिना सर्वाइव कर सकता है। ऑक्सीजन के बिना सर्वाइव करना मतलब एनारोबिक कंडीशन में सर्वाइव कर सकता है। It is the smallest living cell. Next important thing, it lacks cell wall. Already आपको बताया बेटा। अब सेल वॉल एक ऐसी चीज है जो कि एक सेल को बहुत रिजिडिटी, एक शेप प्रोवाइड करती है। अब क्योंकि सेल वॉल नहीं है, so it can change its shape very drastically, it can change its shapes very drastically. अब अगर मैं सर्कस में जाती हूँ तो मैं सर्कस में देखती हूँ बेटा जोकर। अब जोकर क्या करता है? जोकर अपने एक्सप्रेशंस को यूं चेंज करता है, कभी हंस रहा है, कभी एकदम से बहुत उदास है, कभी कुछ कर रहा है, कभी बहुत सीरियस है। So the joker does what? Joker is famous for changing the expressions instantly. तो ये जो मेरा mycoplasma है, सेल वॉल ना होने की वजह से ये अपनी शेप को बहुत चेंज कर सकता है। प्लियोमॉर्फिक, मॉर्फिक मतलब मॉर्फोलॉजी, प्लियो मतलब अलग अलग, अलग अलग मॉर्फोलॉजीज चेंज कर सकता है। क्यों? क्योंकि सेल वॉल नहीं है, इसीलिए इसे हम बोलते हैं joker of the plant kingdom. इसीलिए इसे हम बोलते हैं joker of the plant kingdom. बेटा अब और देखो, अगर मेरे को कोई bacteria ने इन्फेक्ट किया तो मैं क्या लेती हूँ? एंटीबायोटिक्स। क्या लेती हूँ मैं? एंटीबायोटिक्स। अब वो एंटीबायोटिक किस चीज पर अटैक करती है? यूजुअली एक bacteria और या फिर एक बैक्टीरियम के सेल वॉल पर। कहाँ? सेल वॉल पर। अब बेटा mycoplasma के अंदर तो सेल वॉल ही नहीं है, इसका मतलब मेरी पेनिसिलिन ली हुई किसी काम की नहीं है, क्योंकि पेनिसिलिन का mode of action cell wall पर होता है।
अब अगर mycoplasma में सेल वॉल ही नहीं है तो अटैक किस पे, तो वो प्रिवेंट कैसे करेगी? Mode of action cell wall पे है। इसीलिए बेटा it is insensitive to penicillin and lysozyme, क्योंकि अगर मैं पेनिसिलिन और लाइसोजाइम की बात करूं तो इनका मोड ऑफ एक्शन किसके थ्रू होता है? सेल वॉल के थ्रू। बैक्टीरिया ने मेरी बॉडी को अटैक किया, मैंने ली पेनिसिलिन, अगर वो बैक्टीरिया mycoplasma है कुछ असर नहीं होगा। तो आप बोलोगे कि मैम mycoplasma से रिलेटेड डिजीज हो गया तो मैं क्या लूं? बेटा ऐसी कोई एंटीबायोटिक जिसका mode of action cell wall के अलावा कोई और फीचर हो जो इसमें एग्जिस्ट करता है। अब पेनिसिलिन is ineffective, तो मैं क्या यूज कर सकती हूं बेटा? टेट्रासाइक्लिन यूज कर सकती हूं। क्या यूज कर सकती हूं? टेट्रासाइक्लिन यूज कर सकती हूं। तो इस चीज को समझो, जो एंटीबायोटिक सेल वॉल पे मोड ऑफ एक्शन दिखाती है वो इनइफेक्टिव होगी अगर mycoplasma ने अटैक किया है। इस पेज से भी बेटा सवाल आ सकते हैं कि mycoplasma diseases कॉज करता है, it is pathogenic किसमें? सवाल नंबर 1, प्लांट्स और एनिमल्स दोनों के अंदर। प्लांट्स की बात करें तो ये विचेस ब्रूम कॉज करता है वुडी प्लांट्स में, जो कि ऐसा दिख रहा है, और little leaf of brinjal, brinjal की लीफ का साइज छोटा हो जाना। और एनिमल्स में ऑलरेडी मैं मेंशन कर चुकी हूं प्लूरोनिमोनिया, प्लूरोनिमोनिया जिसके दौरान इसकी डिस्कवरी हुई और हमने इसको PPLO भी बोला। तो बेटा अगर मैं mycoplasma की बात करती हूं तो मैंने आपको इसके कुछ कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स बताए, बट खास बात यह है कि वो कैरेक्टरिस्टिक्स का नाम ऐसा है क्यों, क्यों PPLO, why is it called as PPLO, you got to know that. इसे joker of the plant kingdom बोलते हैं। It is the smallest living cell, anaerobic condition में रह सकता है, सेल वॉल नहीं है, पेनिसिलिन का इस पर कोई एक्शन नहीं होगा, लाइसोजाइम का क्यों एक्शन नहीं होगा? Tetracycline will act on it, क्योंकि टेट्रासाइक्लिन का mode of action cell wall पर डिपेंड नहीं करता। तो ये था बेटा mycoplasma, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और very high chances that one or the other question will appear from this topic. I hope you liked it everyone. Please share this video as much as you can. Thank you so much.